इस वक्त इजराइल एक साथ तीन मोर्चों पर युद्ध लड़ रहा है। हमास, hezbollah और हूती पर कहर बरपा रहा है। अपने दुश्मन के खात्मे को लेकर इजरायली पीएम बेंजामिन नेतन्याहू के इरादे बिल्कुल स्पष्ट हैं। हमास के पहले हमले के बाद वो कई बार अपनी आखिरी चेतावनी को दोहरा चुका है। वो चेतावनी है दुश्मन का समूल नाश। इजराइल ने हसन नसरल्लाह को मारकर hezbollah को अब तक का सबसे बड़ा झटका दिया। तेल अवीव पर हूती के ड्रोन और मिसाइल अटैक के बाद इजराइल ने यमन में ऑपरेशन हूती दहन शुरू किया, जो यमन विद्रोहियों पर I D F के ये सबसे बड़े हमले हैं। इजराइल के आक्रामक तेवर से साफ है कि वो अब रुकने वाला नहीं है। अब वो अपने दुश्मनों का संपूर्ण विनाश करने के बाद ही रुकेगा। एक तरफ ट्रिपल एच को मिट्टी में मिलाने के इरादे से आगे बढ़ रहा है, तो वहीं इनको समर्थन देने वाले ईरान पर आंखें तरेर रहा है। इजरायली पीएम बेंजामिन नेतन्याहू सीधे शब्दों में ईरान के सुप्रीम लीडर को चेतावनी दे रहे हैं। पहले ईरान और अब मिडिल ईस्ट तक अपनी पहुंच गिना रहे हैं।
There is nowhere in the Middle East Israel cannot reach. There is nowhere we will not go to protect our people and protect our country.
Netanyahu की बातों से साफ है कि अपने दुश्मन को लेकर उनके इरादे स्पष्ट हैं और अब वो रुकने वाले नहीं हैं। इसीलिए उन्होंने एक वीडियो संदेश भी जारी किया। पहले ईरान के सुप्रीम लीडर अयातुल्लाह खामेनेई को धमकाया।
देखिए, सवाल बड़ा है, मिडिल ईस्ट में क्या जंग के हालात बन गए हैं और ऐसे में hezbollah और हूती संगठन के पास अब क्या विकल्प बचता है। वहीं I D F की तरफ से एक नोटिस जारी किया गया है hezbollah के ऊपर अटैक को लेकर। क्या कुछ खबर है इस रिपोर्ट के जरिए देखिए।
इजराइल का ऑपरेशन राउंड टू शुरू। अब इजराइल की हिट लिस्ट में ईरान, नेतन्याहू की लिस्ट में अब ईरान का अगला नंबर। hezbollah की कमर तोड़ने के बाद इजराइल ने अपने नए मिशन पर काम करना शुरू कर दिया है।
नेतन्याहू का नया मिशन है हमास और hezbollah का साथ देने वालों को सबक सिखाना, जिसके लिए इजरायल ने अब तैयारी भी शुरू कर दी है। इजरायल के वॉर रूम से आज एक ऐसी तस्वीर सामने आई जिसने दुनिया के होश उड़ा दिए। सबसे पहले आप इस तस्वीर को देखिए, फिर आपको नेतन्याहू का वो प्लान भी बताएंगे जिससे आज पूरा मिडिल ईस्ट डरा हुआ है। देखिए, इजरायल के वॉर रूम में इजरायल ने अपने दुश्मनों की पूरी लिस्ट लगा रखी है। जो लोग मारे जा चुके हैं उनकी तस्वीर पर क्रॉस का निशान है और जो लोग जिंदा हैं और हमले के डर से कहीं छिपे हैं उनकी भी तस्वीर है। इसमें सबसे बड़ी बात यह है कि नेतन्याहू के दुश्मनों वाली लिस्ट में लेबनान, यमन, गाजा और ईरान के टॉप कमांडर शामिल हैं, जिसने सीधे सीधे हमले में या तो इजरायल को नुकसान पहुंचाया या फिर किसी न किसी रूप में इजरायल के दुश्मनों का साथ दिया। इसीलिए अब नेतन्याहू ने ऐलान कर दिया है कि उसके दुश्मन सावधान हो जाए। सुनिए इजरायल के प्रधानमंत्री बेंजामिन नेतन्याहू ने क्या कहा, फिर आपको बताएंगे कि नेतन्याहू की इस चेतावनी को ईरान से जोड़कर क्यों देखा जा रहा है।
There is nowhere in the Middle East Israel cannot reach. There's nowhere we will not go to protect our people and protect our country.
क्योंकि ईरान ही है जो बार बार इजरायल के ऑपरेशन इंतकाम में सबसे बड़ा कांटा बनता रहा है। क्योंकि चाहे हमास पर हमला हो या फिर यमन पर, ईरान ने हर बार इजरायल के खिलाफ इन देशों का साथ दिया और इसीलिए नेतन्याहू ने अब बिना डरे, बिना झुके और दुनिया के तमाम देशों की परवाह किए बगैर ईरान के सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खामनेई को सीधे सीधे धमकाया है। नेतन्याहू ने तो अंजाम भुगतने की धमकी तक दे डाली है।
When Iran is finally free, and that moment will come a lot sooner than people think, everything will be different. Our two ancient peoples, the Jewish people and the Persian people, will finally be at peace. Our two countries, Israel and Iran, will be at peace. When that day comes, the terror network that the regime built in five continents will be bankrupt, dismantled.
Netanyahu की इस चेतावनी से साफ है कि अपने दर्जनों दुश्मनों को मौत की नींद सुलाने के बाद भी नेतन्याहू का गुस्सा शांत नहीं हुआ है। हमास ने पिछले साल सात अक्टूबर को इजराइल में घुसकर जो नरसंहार किया था, उसके जख्म आज भी नेतन्याहू को बेचैन कर रहे हैं और नेतन्याहू अपने जख्मों को भरने के लिए ले रहे हैं तो सिर्फ इंतकाम।
Bureau report, Republic Bharat.
तो इजरायल इस वक्त बदले की आग में है और यही वजह है कि hezbollah को खत्म करने की इजरायल ने कसम खा ली है। लेकिन देखिए, लगातार जहां बमबारी हो रही थी एयर स्ट्राइक के जरिए hezbollah के ठिकानों पर हमला किया जा रहा था, लेकिन अब जमीनी हमले की तैयारी शुरू हो चुकी है। I D F की तरफ से अब जमीनी हमले को लेकर पूरी तैयारी कर ली गई है और दो हज़ार छह के बाद लेबनान में इजरायली सेना के जो जवान हैं वो घुस चुके हैं। I D F hezbollah के बीच तैंतीस दिनों तक जंग दो हज़ार छह में चली थी और उस समय भी जबरदस्त तरीके से तबाही हुई थी। जंग में ग्यारह सौ से ज्यादा लेबनानी जो हैं वो मारे गए थे और इजरायल के एक सौ पैंसठ लोगों की युद्ध में जान चली गई थी। इसके अलावा आपको बता दें कि जिस तरीके से देखिए अब दो हज़ार छह की स्थिति बनती हुई नजर आ रही है, इससे लग रहा है कि अब कहीं ना कहीं हालात बिगड़ सकते हैं। अगली खबर क्या है, रुक कर लेते हैं प्रियंका का।
और चलिए अब आपको बता दें, देखिए I D F का ग्राउंड ऑपरेशन शुरू हो चुका है। इसको लेकर एक वीडियो भी जारी हुई है। लेबनान में दाखिल हो चुकी है इजरायल की सेना, चारों तरफ से लेबनान का घेराव हो चुका है। इजरायल डिफेंस फोर्स ने इस बात की जानकारी दी है, खुद इस खबर की पुष्टि की है। लिमिटेड ग्राउंड ऑपरेशन नाम दिया गया है इस ग्राउंड ऑपरेशन को, और साथ ही दक्षिणी लेबनान की सीमा से लगे गांवों में एंट्री हो चुकी है, यानी कि धीरे धीरे लगातार आगे बढ़ रही है I D F की सेना। और ऐसे में एक बड़ा हमला होगा। hezbollah के बुनियादी ढांचे पर अटैक की तैयारी की जा रही है। मुख्य तौर पर जो बुनियादी ढांचा है पहले वहां पर अटैक किया जाएगा और मुख्य तौर पर जो मकसद है वो यही है कि hezbollah का खात्मा करना है। hezbollah एक आतंकी संगठन है, जितने लोग इसमें शरीक हैं उन सबको मारा जाएगा। लेबनान पर जमीनी हमले के लिए I D F ने ट्रेनिंग ली थी। आपको बता दें लेबनान पर कैसे जमीनी हमला करना है इसको लेकर I D F की जो सेना है बाकायदा ट्रेनिंग ली गई थी, तैयारी की गई थी, एक मजबूत रणनीति बनी है और उसके बाद इस कदम को उठाया गया है। अगली खबर आपको पुनीता बताएंगी।
चलिए आगे बढ़ते हैं। खबर आपको बता दें दिल्ली से सामने आ रही है, जहां दिल्ली शाही ईदगाह मामले में हाईकोर्ट में आज सुनवाई हुई। लक्ष्मीबाई झांसी की योद्धा हैं, ये हाईकोर्ट की तरफ से कहा गया। उन्होंने कहा कि हम अठारह सौ सत्तावन की लड़ाई को नहीं भूल सकते हैं। रानी लक्ष्मीबाई कोई धार्मिक शख्सियत नहीं है, रानी लक्ष्मीबाई राष्ट्रीय शख्सियत हैं, ये हाईकोर्ट की तरफ से टिप्पणी की गई है। तो हाईकोर्ट में आज सुनवाई हुई और इस सुनवाई के दौरान जो है हाईकोर्ट की तरफ से ये टिप्पणी की गई है। तो आपको बता दें कि जिस तरीके से पूरा विवाद देखने को मिला था दिल्ली शाही ईदगाह मामले को लेकर, और इसी को लेकर आज हाईकोर्ट में सुनवाई हुई और सख्त टिप्पणी की गई है हाईकोर्ट की तरफ से और कहा गया है कि रानी लक्ष्मीबाई झांसी की योद्धा हैं और इन्हें लेकर जिस तरीके से सियासी बयानबाजी हो रही है वो सही नहीं है।
हाईकोर्ट ने ये भी कहा कि हम अठारह सौ सत्तावन की लड़ाई नहीं भूल सकते हैं। इसी खबर पर हमारे वरिष्ठ सहयोगी अखिलेश राय हमारे साथ जुड़ गए हैं। अखिलेश, कोर्ट की तरफ से मुख्य तौर पर क्या क्या टिप्पणी की गई, क्योंकि यहां पर दिख रहा है रानी लक्ष्मीबाई की अहमियत अब कोर्ट को बतानी पड़ी, एक महान योद्धा की।
देखिए, पिछली सुनवाई ने में भी हाईकोर्ट ने काफ़ी कुछ यही बातें कही थी और ये याद दिलाया था कि जिस मूर्ति का विरोध किया जा रहा है वो हमारी नेशनल आइकॉन है और उन्नीस सौ सत्तावन की लड़ाई को अठारह सौ सत्तावन की लड़ाई को हम भूल नहीं सकते क्योंकि हमारी नेशनल आइकॉन है, वो कोई किसी धर्म से रिलेटेड नहीं है। उन्होंने जिस तरह का त्याग किया इस देश के लिए, जिस तरह का बलिदान किया है, उसमें धर्म को आड़े धर्म को आड़े रखकर नहीं देखना चाहिए, धर्म को किनारे रखना चाहिए क्योंकि उनका योगदान बहुत बड़ा है इस देश की आज़ादी के लिए। और यही बात आज भी हाईकोर्ट ने कहा और ये कहा कि जब डी डी ए को कोई आपत्ति नहीं है, आपको वो उस पूरे जो लैंड है वो डी डी ए का है, उसमें नमाज पढ़ने पर आपको कोई डी डी ए को कोई आपत्ति नहीं है, तो आखिर एक कोने में एक जगह पर जब रानी लक्ष्मीबाई की मूर्ति लग रही है तो उस पर आपको ऐतराज कहाँ है? ये सवाल फिर से हाईकोर्ट ने उठाया। और पिछली जब सुनवाई हुई थी उस दौरान जो याचिका दाखिल की गई थी ईदगाह कमेटी की तरफ से, उसमें सिंगल बेंच बेंच के जजमेंट पर काफ़ी कुछ कमेंट किया गया था, जिसको लेकर के कोर्ट काफ़ी नाराज हुआ था डबल बेंच, और उसने कहा था कि आप माफीनामा दीजिए और अपनी याचिका को सुधार करके लाइए। आज उन्होंने शाही ईदगाह कमेटी की तरफ से माफीनामा भी दिया गया, उस माफीनामे को डबल बेंच ने एक्सेप्ट किया, अपने रिकॉर्ड पर लिया और उसके बाद जो डबल बेंच है उन्होंने कहा कि आगे की सुनवाई में हमें क्या करना है इस पर डी डी ए और शाही ईदगाह कमेटी आपस में बैठकर विचार कर ले, क्योंकि जब डी डी ए ये कह रहा है कि वहां पर उन्हें नमाज पढ़ने में कोई ऐतराज नहीं है, उनकी जो पार्क है उसमें नमाज पढ़ रहे हैं, बहुत समय से पढ़ रहे हैं, डी डी ए ने कभी ऐतराज नहीं जताया है, शाही ईदगाह कमेटी कह रही है कि ये जमीन डी डी ए की है, ऐसे में किस बात पर आगे हाईकोर्ट सुनवाई करे? इन दोनों पक्षों को कहा है कि आप आपस में बातचीत कर लीजिए, शुक्रवार के दिन दोनों पक्ष आएंगे, उसके बाद कोर्ट ये डिसाइड करेगा कि आखिर शाही ईदगाह कमेटी जो याचिका लेकर पहुंचा था उसे क्या करना चाहिए, क्योंकि ये क्लियर कर चुका है कि जो मूर्ति लगाने का सवाल था उस पर कोर्ट कोई रोक नहीं लगाने जा रहा है, क्योंकि बार बार कोर्ट कह चुका है कि ये मूर्ति एक ऐसी मूर्ति है जिस पर हमें आ, हमारे देश।
ठीक है, बिल्कुल, देखिए सख्त टिप्पणी देखने को मिल रही है अखिलेश जी, लेकिन देखना यही होगा कि अब अगली सुनवाई होती है तो उसमें क्या कुछ कहा जाता है। ठीक है, अब बने रहिए। अगली खबर सामने आ रही है और बड़ी खबर बुलडोजर एक्शन पर सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई जारी है। जमीयत उलेमा ए हिंद की अर्जी पर सुनवाई जारी है। अवैध निर्माण पर कार्रवाई होनी चाहिए, ये सुप्रीम कोर्ट की तरफ से टिप्पणी की गई है। अतिक्रमण को हटाना ही होगा, जनता की सुरक्षा के लिए ये जरूरी है। सुप्रीम कोर्ट में आज एक बार फिर से बुलडोजर एक्शन को लेकर सुनवाई जारी है। आपको ये बता दें कि जमीयत उलेमा की तरफ से अर्जी जो है वो दाखिल की गई थी और इससे पहले जब सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई हुई थी तो एक अक्टूबर तक अवैध निर्माण पर कार्रवाई पर रोक लगा दी गई थी सुप्रीम कोर्ट की तरफ से। लेकिन आज एक बार फिर से टिप्पणी की गई है। क्या कुछ कहा गया कोर्ट में, अखिलेश जी से जान लेते हैं। अखिलेश जी, क्या कुछ सुप्रीम कोर्ट में आज बुलडोजर एक्शन को लेकर टिप्पणी सुप्रीम कोर्ट की तरफ से की गई है, विस्तार से बताइए।
देखिए, सुप्रीम कोर्ट ने साफ तौर पे कहा है कि हम उस दायरे में नहीं जाना चाहते जिसमें कि याचिकाकर्ता ये कह रहे हैं कि किसी का भी मकान गिराया ना जाए। अगर वो सार्वजनिक जगहों पर अतिक्रमण करता है, अगर वो आ, किसी और ऐसी जगह पर अतिक्रमण करता है जो कि सार्वजनिक है, जिससे आम लोगों को तकलीफ होती है, तो उस पर कोर्ट कोई हस्तक्षेप नहीं करेगा। जस्टिस गवई ने यहां तक कहा कि बॉम्बे हाई कोर्ट में वो जब जज थे उस दौरान पटरियों पर तमाम अतिक्रमण थे और उन्होंने हजार से ज्यादा अतिक्रमण को हटाने के लिए आदेश खुद दिया था। लेकिन यहां जो सवाल है वो जमीयत उलेमा हिंद की तरफ से यह कहा गया है कि किसी भी व्यक्ति को अगर किसी आरोप में गिरफ्तार किया जाता है तो बिना किसी कानूनी कार्रवाई के, बिना किसी आधार के उसके घर पर बुलडोजर चला दिया जाता है, जो ऐसा नहीं होना चाहिए। नियम यह कहता है कि जो म्युनिसिपल कॉरपोरेशन है वो नोटिस जारी करेगा, उसे पर्याप्त समय दिया जाएगा, उसको अपनी बात अदालत में रखने का और वहां अदालत में याचिका दाखिल करने तक का वक्त दिया जाएगा। उसके बाद अदालत जो फैसला करेगी उसके आधार पर वो म्युनिसिपल कॉरपोरेशन उस घर को तोड़ेगा या फिर उस पर कोई जुर्माना लगाएगा, आगे जो भी होगा। लेकिन यहां क्या किया जाता है कि एक मैसेज देने की कोशिश की जा रही है कई राज्य सरकारों द्वारा। ये आरोप लगाया कि उनको कोई अपराध में शामिल होते ही उनके घर को गिरा दिया जाता है, एक विशेष वर्ग के खिलाफ ये ज्यादा कार्रवाई की जा रही है, इस तरह की बातें सामने आई। लेकिन सॉलिसिटर जनरल भी ने भी इसको